हो रहा है और FIIs की लगातार बिकवाली का प्रेशर आते हुए दिख रहा है जी। कभी तो हाथ रोकेंगे या नहीं? ऐसी चलने वाला है इनका, क्या प्लान है सर इनका?
देखिए दीप, एक सिंपल सा फॉर्मूला बताऊँ।
जी।
ऑन एन एवरेज इंडिया के म्यूचुअल फंड पाँच छः परसेंट कैश पे बैठे हैं, ठीक है।
राइट। हम्म।
जो समझदार अल्ट्रा HNI investors या प्रॉप बुक्स चलाने वाले वो लोग दस से बीस परसेंट, कोई कोई तीस परसेंट तक कैश पे बैठे हैं, ठीक है।
हम्म।
FIIs ने जितना बेचा है डेढ़ लाख करोड़ के आसपास का, वो उनके ओवरऑल इन्वेस्टमेंट का मुश्किल से मतलब कितना एक डेढ़ परसेंट दो परसेंट है।
हम्म। हम्म। एक डेढ़ परसेंट है, हाँ, करेक्ट सर, यस सर।
हमारा मार्केट है, हमारा देश है, हमारी कंपनियां हैं और हमारे म्यूचुअल फंड है जो हमारे ही पैसा लगा रहे हैं मार्केट में, उनको हक है दस परसेंट कैश में बैठने का।
हम्म। हम्म।
FII दो परसेंट भी नहीं बेच सकते।
ये तो है,
सवाल तो लोकल म्यूचुअल फंड से पूछना चाहिए।
ये तो है।
और जो लोग जिनको मार्केट खराब लगता है, हमारे यहाँ के HNI investor, उनको पूछना इंडिया आपको क्यों खराब लगता है।
हम्म। Correct sir.
FII की क्या गलती, उनको क्या दोष देना है भाई।
हम्म।
देखो, अ-, अगर मतलब कोई ग-, घर में आग लग गई और आपके परिवार वाले आग नहीं बुझा रहे तो आप पड़ोसी से क्या उम्मीद करोगे कि आके बुझाए, बराबर है।
हाँ, सही है, सही बात है, सही बात है।
तो वैसा हाल है।
हम्म।
अब हमारे खुद के यहाँ के सारे फंड मैनेजर्स कैश बना के बैठे हैं, सारे इन्वेस्टर्स कैश पे बैठे हैं, सबको खराब लगता है, तो FIIs को क्यों नहीं लगेगा, है ना।
हम्म। हम्म। यस सर, क्यों नहीं लगेगा, ये भी बात सही है। हम्म।
और अपना बच्चा अपने को प्यारा नहीं लगेगा तो दूसरों को कैसे लगेगा भाई, <laughs> है ना।
सही बात है।
सिंपल सी चीज़। तो मेरा पॉइंट ये है कि इसलिए FIIs की बिकवाली ऐसे देखने में लगती है बड़ी है डेढ़ लाख करोड़, लेकिन उनका सत्रह अठारह लाख करोड़ का इन्वेस्टमेंट है, उसके सामने क्या है?
नहीं, कुछ भी नहीं, नहीं नहीं, सौ लाख, डेढ़ लाख का है।
अ, सत्रह क्या, सॉरी, अ, हाँ, डेढ़ लाख करोड़, डेढ़ लाख करोड़ से ज़्यादा का इन्वेस्टमेंट है।
करेक्ट सर,
तो मतलब एक परसेंट डेढ़ परसेंट मुश्किल से बेचा है, दो परसेंट, तो इतना कैश तो रेज करने का उनको भी हक है, और कैश रखेंगे तो ही वो भी नीचे में लेंगे, राइट।
कुछ भी है। हम्म।
सो मुझे लगता है कि FIIs के फिलहाल रुकने के संकेत नहीं है बिकवाली के। ये बात सही है कि अभी तक ऐसा कोई विजिबल रीजन नहीं है। अब ये FIIs की बिकवाली दो रीजन से रुक सकती है दीप, और उस पर फोकस करना।
हम्म।
पहला रीजन आएगा आपको अमेरिका से।
हम्म।
क्यों? कि देखिए अमेरिका में अल्टीमेटली ट्रंप सरकार आ गई, ब्याज दरें घटेंगी, ये क्लियर कट सिग्नल आपको पावेल साहब से आ गए, ठीक है।
जी। हम्म।
जैसे ब्याज दरें घटेंगी वैसे आपको ये अगले कुछ हफ्तों में emerging markets में पैसा आना शुरू हो जाएगा। और दिसंबर का टाइम आ रहा है, दिसंबर जनवरी में आपके एलोकेशन होते हैं, ठीक है।
हम्म।
जैसे जैसे एलोकेशन होंगे वैसे वैसे पैसा आना शुरू होगा। सो इमर्जिंग, इमर्जिंग मार्केट में पैसा आएगा तो हमें पैसा तो मिलेगा, ये मान के चले।
हम्म।
हमारे ग्रोथ कम हुई है और जो रिजल्ट है उसको हम अब प्राइस में ला रहे हैं।
राइट।
दस परसेंट का करेक्शन इसी वजह से हुआ है, ठीक है ना। अब सबको खराब लग रहा है, रिजल्ट सीजन भी खराब लग रहा है, वैल्यूएशन भी ज़्यादा है, लेकिन वही तो एडजस्टमेंट हुआ है मार्केट में। और हुआ क्या है, एक इससे आगे का मोड पता चलेगा कि emerging markets में कितना एलोकेशन आते हैं। दूसरा China, क्योंकि China अभी तक ऐसा कुछ नहीं कर रहा जिसकी वजह से कि आप सारा पैसा छोड़ के China में लगा दें। एक बार ऐसा लोगों को लगा था डर कि सब जा रहा जा रहा, वो एक बार का फ्लिप था, उसके बाद दो तीन चांस ऐसे मिले जब ऐसा बार बार हर बार मार्केट उम्मीद में जाना।
एक बार करेक्ट सर।
इसमें कोई डाउट नहीं, लोग ग्लोबल फंड मैनेजर्स China को बहुत सस्ता मानते हैं कि बहुत सस्ता है, लेकिन अभी तक China ने ऐसा कुछ नहीं किया या ऐसा कोई सिग्नल नहीं आया कि सारा पैसा China में जाना शुरू हो जाए। सो I think मेरे ख्याल से हम नवंबर के सेकंड हाफ में चल रहे हैं लगभग। रिजल्ट सीजन खत्म होने के बाद इवेंचुअली अब आपको समझ में आएगा कि भाई अगर China वाइना में कुछ खास नहीं हुआ, emerging markets में एलोकेशन आना, तो FIIs भी बिकवाली रुक जाएगी, वापस आना शुरू होगी। लेकिन इंपॉर्टेंट FIIs की बिकवाली नहीं है, इंपॉर्टेंट अगले एक दो दिन है जब आपको कभी भी आजकल में म्यूचुअल फंड्स के डेटा आने शुरू होंगे।
राइट। हम्म।
मुझे तो एक ही चीज़ चाहिए दीप, कि क्या हमारे लोकल इन्वेस्टर डटे हुए हैं क्या?
हम्म।
अगर उन्होंने पैसा निकाला है, उन्होंने पैसा डालना कम किया है तो दिक्कत है, निकालना शुरू किया तो बड़ी दिक्कत है। तो अब यहाँ से मार्केट जो गिराएंगे ना, वो लोकल इन्वेस्टर्स गिराएंगे, FIIs नहीं।
FIIs नहीं,
अब अब क्यों आपको ऐसा लग रहा है कि चार हज़ार पाँच हज़ार कल के बिकवाली का आंकड़ा कौन सा बड़ा था? कुछ भी नहीं, लेकिन, लेकिन फिर भी इम्पैक्ट आया, क्योंकि अब है ना कम बिकवाली पे भी इम्पैक्ट आ रहा है।
उतना बड़ा नहीं है। करेक्ट।
एक जमाना था जब मजबूत बाजार में आप दिन की पंद्रह बीस हजार करोड़ की बिकवाली में आ जाओ ले लेंगे, जेब में बहुत पैसे होते हैं, ताकत रहती है, चौड़े होके चलते हैं, और अब पैसे हो गए कम, तो ये पैसे हमारे कम हो रहे नहीं हो रहे ये अभी पता चलेगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
Correct sir. Hmm.
तो मेरे ख्याल से अगले दो तीन दिन में ये समझ में आ जाएगा कि इस महीने के जो आंकड़े हैं वो बहुत ही ज़बरदस्त रहने वाले हैं। ये है।
Got it sir.